तो गाइस वीडियो शुरू करने के पहले सबसे क्वेश्चन है, सच सच बताना आप divyendu sharma को किस नाम से जानते थे, क्योंकि मैं खुद उन्हें mirzapur के munna bhiya के नाम से जानता था। mirzapur को छोड़ के टॉप फाइव मूवी और webserise बताता हूँ जिसमें munna bhiya ने कमाल की एक्टिंग की है। तो पहले नंबर पे बिच्छू का खेल, इसे पहले नंबर में इसलिए रखा हूँ क्योंकि इसमें munna bhiya ने दबा के गाली का प्रयोग किया है, पूरी mirzapur की याद दिला देती है। और भाई munna bhiya की एटीट्यूड इसमें कमाल की है। इसकी स्टोरी होती है अखिल की, जिसका रोल हमारे munna bhiya ने किया है। अखिल को अपने बाप के कातिलों की तलाश है। अब उसके बाप को किसने मारा और क्यों तलाश है, इसके लिए तो भाई आप इस सीरीज़ को देखो। 7.1 IMDb रेटिंग के साथ ये सीरीज़ आपको जी फाइव में Hindi में मिल जाएगी। दूसरे नंबर पे शुक्राणु, सही सुना, इसका नाम जैसा इसका स्टोरी भी वैसी ही है। इस मूवी की स्टोरी है 1975 की, जब इंडिया में बढ़ते हुए पॉपुलेशन के चक्कर में इमरजेंसी लगाई गई है, जिससे बढ़ती हुई पॉपुलेशन को रोका जा सके। इसमें आदमियों की नसबंदी कर दी जाती है, जिसका शिकार हमारे munna bhiya भी हो गए हैं। अब आगे वो अपनी नसबंदी के साथ कैसे सर्वाइव करते हैं, इसके लिए तो भाई आप मूवी को देखो। मूवी में munna bhiya ने कमाल की कॉमेडी की है, जिसके चलते मूवी देखने में और भी ज़्यादा मज़ा आ जाता है। 6.4 IMDb रेटिंग के साथ ये मूवी आपको जी फाइव में मिल जाएगी। तीसरे नंबर पे बदनाम गली, ये इतनी ज़्यादा पॉपुलर हुई थी कि इसकी क्लिप आपने किसी न किसी रील में ज़रूर देखी होगी। बात करें इस मूवी की स्टोरी की, तो इस मूवी में munna bhiya ने रणदीप का रोल किया है। रणदीप जो कि पंजाबी फैमिली से, लेकिन उस बंदे की अपनी फैमिली से नहीं जमती, क्योंकि भाई मूवी में उस बंदे की सोच ही कुछ ऐसी है। रणदीप की अपनी फैमिली से न जमने के कारण वो पंजाब छोड़ के दिल्ली आ जाता है। दिल्ली में आने के बाद उसकी मुलाकात एक लड़की से होती है। बस बात यह है कि वो लड़की बिना शादी करे ही प्रेग्नेंट हो जाती है। भाई 7.1 IMDb के साथ ये मूवी आपको जी फाइव में मिल जाएगी। चौथे नंबर पे है कानपुरी है। इसमें आपको तीन मेन कैरेक्टर दिखने को मिलेंगे। ये तीनों कानपुर से बिलोंग करते हैं और इनकी अपनी अपनी बड़े बड़े सपने हैं। एक लड़का लड़की के साथ सेटल होना चाहता है, एक लड़का खाना बना के शेफ बनना चाहता है, और हमारे जो munna bhiya हैं वो मुंबई जाके बड़ा वकील बनने का सपना देख रहे हैं। अब भाई इनके ये सपने पूरे होते भी हैं कि नहीं, इसके लिए आप इस मूवी को देखो। मूवी में स्ट्रगलिंग का असली मतलब बताया जाएगा। स्पेशली इसमें munna bhiya के डायलॉग्स कमाल के हैं। 6.1 IMDb रेटिंग के साथ ये मूवी आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार में मिल जाएगी। आज की आखिरी मूवी है फटाफट, ये सिर्फ 17 मिनट की शॉर्ट फिल्म है। इस मूवी में हमें munna bhiya काफ़ी ज़्यादा गुस्सैल दिखाई देते हैं। इस मूवी में munna bhiya एक कॉल सेंटर में काम करते हैं, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं क्योंकि वो जिस भी कस्टमर से बात करते हैं वो उनके बातों पे भरोसा ही नहीं करता। मूवी में ट्विस्ट तब आता है जब ये एक सेल्समैन से मिलते हैं। अब सेल्समैन से मिल के ऐसा क्या होता है कि उनकी ज़िंदगी बदल जाती है, ये आप मूवी में देखो। 7.8 IMDb के साथ ये मूवी आपको जी फाइव में मिल जाएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी मूवी और webserise की जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और कुछ कहना हो तो कमेंट कर देना, जल्द से जल्द आपको रिप्लाई दे दूंगा।